हेलो एवरीवन आज मैं बनाओंगी सुपर सॉफ्ट और टेस्टी मिठाई जो पांच से आठ मिनट में बनकर तयार हो जाएगा तो शुरू करते हैं उसे बनाना एक मिक्सर जार ले लेते हैं और उसमें डाल लेते हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स और उसमें डाल लेते हैं एक चम्मच नारियल का भूरा और इनको पीस लेते हैं बारिक या दरदरा पीस लीजिए तो हमने पीस लिया है इसे इसे एक ले लेते हैं प्लेट में प्लेट में गिरा लेते हैं इसे और इसमें डाल लेते हैं इलाइची पाउडर इसमें इलाइची पाउडर हम डालेंगे तो इलाइची पाउडर डाल लेते हैं एक चमच इलाइची पाउडर डाल लेते हैं और डाल लेंगे इसमें चीनी का पाउडर है यह चीनी को हमने पीस चीनी पाउडर लिए चीनी अपने स्वाच के अननबे कर सकते हैं मिला लिया, पनेर फैक ऐसे नहीं ही ज़स हो सोंफ्ट, सब्सकीन ज़ें चैंसे छोटे चैंसे दूद या, यह जाता है यह यह तेखों, थोखुणी बुद्द, और ऐसे दोड़िखना हैे डाले मेच लेए तो एक दो सो ग्राम पनीर goes tiny इसे अच्छी तरह के लिए ठाफ्ट के साथ पानीर दोर निकाल लेते हैं इसमें रहना देते हैं के लीए इसे उपनीक यह दोर अधा कि दोर के नीके भी़ ने कि और भी घोनाना सा मटना 2 अándak इसे तरह से दो कलर का हम मिठाई तयार करेंगे और अब इसके बॉल बना लेते हैं छोटा बड़ा जो भी साइज आप रखिए तो बॉल तयार कर लेते हैं तो हमने यहां एलो कलर वाले बॉल तयार कर लिए हैं अब कर लेते हैं ग्रीन वाले इसको भी बॉल्स बना लेंगे पॉप माँटेते तो माँटे लेटे हुए हम इसका बाउल बना लीए तो लीजनें दोनों त्यार कर लिये हैं और अब लेड़े ले लाते हैं एक बड़ा बाउल गेहरा छालो जाल एकमयद अरहें नंपनों द्याल एक जुना नीमाल सब्सक्क्रबगार सब्सक्रफ दूढ़ सब्सक्रफट करना की फ़ल दूट दाल सब्सक्रफट करते हैं ताकि थोड़ा पतला हो जाए पूरे दूद को डाला देंगे एक गिलास लगबग दूद इसमें चाहिए तकी दूद लिया है इसे डाल सकता है और घुल तयार करते हैं और आप डालने हैं öff comments कि में तुसमें मिल्क पाउडर है तीन से चार चमच ढाल लें, ताकि दूद अमारा गढ़ा हो जाए कि हम इसे पकाईंगे नहीं, इसलिए MiLK PAUDर दालगे लिएrament कि मलाई और भी समर्ण मेलक पाउडर से भी और इसे मिला लें अच्छी तरह से दूद गरम नहीं है ठंडा ही दूद में मिला रही हूं इसके लिए ठंडा दूद ही चाहिए हमें रूम टमप्रेचर वाला और इसमें डाल लेते हैं एक चमच चीनी पाउडर क्योंकि इसे भी मीठा करना है तो इसे मिला लेते हैं और एक गढ़ा गोल तयार कर लेंगे गढ़ा रहेगा तो अच गोल को अब एक तरफ करते हैं और ब्रेट के किनारों को हम काट लेते हैं हमें बीच वाला भाग चाहिए और जो किनारे का ब्राउन भाग है उसको हम निकाल देते हैं तो साइट साइट हम निकाल लेंगे ब्रेट के किनारों को और इस तरह से हमें करके लेने हैं और एक एक भ्रेट के पीसो को लेंके हमिसे में डीब करेंगे दोनों साइड तरफ रिए ताक स्वाफ्ट हो जाया और पिर बाकी एक्ष्टर दूद को हम हाथों से दवाकर इसको निकाल देंगे दूद को और फिर एक लड़ू तैयार कर लेंगे इसमें रखे, यह मनें यस्टफिंग क गोला या लंबा जो आपको पसंद हो उस हिसाब से आप बना लीजिए इसे इसे तरह से हम ग्रीन वाले को भी बना लेते हैं इसे बहुत ही आसानी से बनके तयार हो जाता है इस होली में आप इसे जरूर बनाईए बहुत आसानी से बनके तयार होता है और खाने में भी बहुत टेश्टी लगता है तो हमने सारे बना लिये हैं अब इस पर using silver work लगाते हैं silver paper जो आता है मिठाईयों में लगने हाला तो उस लगा देते हैं थोड़ा-थोड़ा लगाएंगे थोड़ा-थोड़ा लगा लेते हैं चिपक जाते हैं हाथों में ही तो इसे लगा लेते हैं तो थोड़ा थोड़ा हमने लगा लिये हैं मिठाई के ऊपर सिल्वर पेपर और अब डाल लेते हैं इनके ऊपर जो गोल बचा है उसको हम इसके ऊपर डाल देंगे मिठाईयों के ऊपर चमच के मदद से ताकि और भी जूसी बन जाए ये मिठाई हमारी समी मिठाईयों के ऊपर इस तरह से हम डाल देंगे तो घोल थोड़ा ज्यादा ही बनाई है ताकि उसके बाद इसके उपर से इसे डालने के लिए बच जाए यह डालना ज़रूरी है तभी सॉफ्ट और रसीला हमारा मिठाई बन के तयार होगा उसके उपर से हम ड्राइफ रूट से भी थोड़ा सा गानिश कर देते हैं कोई भी ड्राइफ फ्रूट साप लगा सकते हैं पिस्ता हो पिस्ता लगाए बदाम तो बदाम मैं तो बदाम लगा रही हूं और यह हमारी मिठाई जटपट बन के तयार हो गई बहुत ही रसीली और टेस्टी बन के तयार हुआ है तो फ्रेंड्स एक बार आप इसे जरूर बनाईए बहुत ही आसान है बनाना और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए चैनल पर हमारे नए है तो सब्सक्राइब करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में